पुरुषों और महिलाओं के बीच प्रतिस्पर्धा के दौरान दोनों समूह अपने आप में कैंप बनाते हैं, जहां वे अपनी जीवित रहने की रणनीतियों पर काम कर रहे हैं। महिलाएं अपनी खाने की आपूर्ति को सुरक्षित रखने के लिए टीम के सदस्यों को हटाने की रणनीति बना रही है। यह उनकी जीतने की योजना का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। चुनौती के दसवें दिन एक नया मोड़ आता है, जिसमें पुरुषों और महिलाओं को आमने-सामने लाया जाता है, जो प्रतिस्पर्धा को और भी तीव्र बना देता है। महिलाओं की टीम ने खेल में अपनी बहादुरी दिखाई और प्रतिकूल परिस्थितियों के बावजूद जीतने में सफल रही। यह उनकी कड़ी मेहनत का स्पष्ट परिणाम था। बहरहाल, पुरुषों की टीम ने संघर्ष किया और मानसिक दबाव के कारण कुछ सदस्य हार मानने के करीब पहुंच गए, जिससे उनकी स्थिति कमजोर हुई। चुनौती के अंत में मौसम ने भी एक महत्वपूर्ण कारक का काम किया, जिससे पुरुषों की टीम को और अधिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। प्रतियोगियों के बीच आपसी सहयोग बढ़ता जा रहा है, जो उनकी स्थिति को मजबूत करता है। यह उनके सामूहिक प्रयासों का परिणाम है। चुनौतियों के दौरान व्यक्तिगत निर्णयों का समूह पर बड़ा प्रभाव पड़ता है। उदाहरण के लिए, पेद्रा ने टेंट के लिए खुद को समाप्त करने का निर्णय लिया। लोगों के बीच का भावनात्मक बंधन भी महत्वपूर्ण है, जो पेद्रा की अकेलापन महसूस करने की स्थिति से स्पष्ट होता है। प्रतियोगियों के लिए परिवार से मिलना एक भावनात्मक अनुभव था, जिसने उन्हें अपनी ताकत और प्रेरणा को फिर से खोजने में मदद की। इस चुनौती में एक अदृश्य खतरा आया, जब एक भालू ने पुरुषों के शिविर के करीब आकर प्रतियोगियों को डराया। प्रतियोगियों के बीच भोजन और दोस्ती का संतुलन बनाए रखने की चुनौती के दौरान एक दूसरे पर विश्वास करना महत्वपूर्ण हो गया। प्रतियोगियों की रणनीतियों का विश्लेषण किया गया है, जिसमें कुछ ने अपनी टीम को जल्दी समाप्त करने का निर्णय लिया, जिससे उनकी स्थिति और मजबूत हो गई। चॉकलेट के लिए संघर्ष और उसके प्रबंधन पर ध्यान केंद्रित किया गया, जो प्रतियोगियों के लिए एक महत्वपूर्ण संसाधन बन गया। इसके सही उपयोग ने उनके भविष्य को प्रभावित किया। टीजे और फायद्रा के बीच प्रतियोगिता के दौरान मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों का सामना करना पड़ा और दोनों के लिए यह एक कठिन समय था। प्रतियोगियों के मानसिक तनाव की स्थिति के संदर्भ में यह स्पष्ट है कि शारीरिक चुनौतियों की तुलना में मानसिक चुनौतियां अधिक कठिन होती है। प्रतियोगिता की समाप्ति के बाद यह पता चलता है कि लड़कियों ने प्रतियोगिता जीत ली और हर एक सदस्य को पुरस्कार के रूप में पैसे दिए गए। पहेद्रा को उसकी जीत का समाचार देने के लिए एक अनोखी योजना बनाई गई, जिससे उसे अपनी जीत का अनुभव करने का एक विशेष तरीका मिला।